ओके, आप अपने खुद के गेम प्ले को इम्प्रूव करके प्रो तो क्या एक लेजेंड भी बन सकते हो, लेकिन नहीं, हम तो हमारे गेम प्ले को चेंज करने में लगे हैं। यानी कि किसी भी अच्छे बंदे का गेम प्ले देखेंगे then हमारे दिमाग में यही आएगा, साला मेरे को भी इसके जैसा प्ले करना है। अच्छा लगता है तेरा गेम प्ले टट्टी है, नहीं मेरा गेम प्ले तो बहुत अच्छा है, तो फिर क्यों इसके जैसा प्ले करने का सोच रहा है? साला बात तो सही है। देखो आपको अपने गेम प्ले को समझना है, हाँ साला मेरा गेम प्ले भी बहुत अच्छा है, इस तरीके से अपने गेम प्ले को समझो और उस गेम प्ले को इम्प्रूव करो। इस तरीके से आप प्रो के बाप भी बन पाओगे। लेकिन दूसरे के गेम प्ले पीछे भागे ना कि मेरे को इसके जैसा प्ले करना है, तो प्रो तो छोड़ो, आप इज्जतदार नूब भी नहीं बन पाओगे। और एक ज्ञान की बात की ये गेम प्ले इंप्रूवमेंट पार्ट टू है, यानी कि इसका पार्ट वन में ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, ये वीडियो देखने के बाद उसको भी देख लेना। ओके, सबसे पहला टिप्स, देखो ये टिप्स को समझना जो कि आपको काफी हेल्प करेगा अपने गेम प्ले को इम्प्रूव करने में। जब तक एनिमी हमें दिखाई नहीं देता ना, तब तक हम कुछ सोचते ही नहीं है, यानी कि यहाँ पे एनिमी होगा या फिर यहाँ पे एनिमी होगा तो उसको कैसे मारेंगे, वो सब हम सोचते ही नहीं है और आलसी बन के भागे ही रहते हैं। यानी कि कभी कभार अचानक से एनिमी हम पे हमला बोल देता है, उस टाइम अगर हम सोचते कि हाँ यार इस प्लेस पे एनिमी हो सकता है। देखो वैसे तो हम कोई अलादीन के जीनू तो है नहीं जो हमें पता चल जाएगा कि हाँ यहाँ पे एनिमी है, लेकिन हम अपने दिमाग से अनुमान तो लगा सकते हैं ना, अपने दिमाग से हम ये तो सोच सकते हैं ना कि हाँ यार यहाँ पे एनिमी हो सकता है। मतलब कि हम इस तरीके से सोचेंगे ना तो हम ऑटोमेटिकली अपने आप में तैयार रहेंगे कि इस वाली प्लेस पे एनिमी हो सकता है, तो हम अपने आप में तैयार रहेंगे कि एनिमी आएगा तो हम एनिमी को मारेंगे, इस तरीके से हम तैयार रहेंगे। लाइक स्क्रीन पे देखो, यहाँ पे मैं जा रहा हूँ, मुझे खुद को पता नहीं है कि एनिमी है या फिर नहीं, लेकिन अपने दिमाग से मैंने अनुमान लगाया था कि हाँ यार यहाँ पे एनिमी हो सकता है एंड एनिमी था, तो देखो मैंने उसको कितनी जल्दी डैमेज देके डाउन कर दिया। इस तरीके से ये टिप्स आपको हेल्प करेगा, यानी कि अचानक से एनिमी हम पे हमला बोल देता है, जो कि एनिमी हमारा वेट कर रहा होता है लेकिन हमें नहीं पता होता है, हम तो नॉर्मल तरीके से भागे ही जा रहे होते हैं। लेकिन उस टाइम मैंने जिस तरीके से आपको बोला ना कि आपको अनुमान लगाना है कि हाँ यहाँ पे एनिमी हो सकता है, देन इस तरीके से आप अनुमान लगाओगे ना तो उस वाली प्लेस पे जाओगे ना तो आप तैयार रहोगे कि हाँ यार यहाँ पे एनिमी हो सकता है, तो आप खुद तैयार रहोगे और अगर एनिमी हुआ तो आप अच्छे से एनिमी से भिड़ सकते हो। देखो ये टिप्स आपको B R and C S दोनों में हेल्प करेगा, जो कि आपके गेम प्ले को काफी ज्यादा इंप्रूव करेगा। ओके, दूसरा tips, use different active character. देखो आपको हमेशा एक ही एक्टिव कैरेक्टर का यूज नहीं करना है, मतलब कि डेली एक एक्टिव कैरेक्टर का यूज नहीं करना है, आपको डिफरेंट डिफरेंट एक्टिव कैरेक्टर का यूज करना है। देखो मैं आपको मना क्यों कर रहा हूँ, आप एक ही एक्टिव कैरेक्टर का यूज करोगे then आप अपने गेम प्ले को इंप्रूव नहीं कर पाओगे, क्योंकि आप ना उस कैरेक्टर पे डिपेंडेड हो जाओगे, उस कैरेक्टर से जुड़ जाओगे, बाद में आपको उस कैरेक्टर की आदत हो जाएगी, आप उस कैरेक्टर के बिना खेल ही नहीं पाओगे। तो फिर आप प्रो कैसे, क्योंकि आप तो उस कैरेक्टर के बिना खेल ही नहीं पा रहे हो। तो इस तरीके से आपको नहीं करना है, आपको हमेशा एक ही एक्टिव कैरेक्टर का यूज नहीं करना है, डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर का यूज करना है, ताकि आपको एक कैरेक्टर की लत ना लग जाए और आप उस कैरेक्टर के बिना खेल ही ना पाओ, ऐसा ना हो। एग्जाम्पल के तौर पे मेरा खुद का गेम प्ले देख लेना, बैकग्राउंड वाला गेम प्ले मैं कभी आलोक का यूज करता हूँ, कभी क्रोनो का यूज करता हूँ, तो कभी वुकोंग का यूज करता हूँ, वो भी सीएस में। ओके, नेक्स्ट यूज ग्लूवॉल। देखो वैसे तो ग्लूवॉल का हर कोई यूज करता है एंड ग्लूवॉल का हमारे गेम प्ले में एक तगड़ा ही रोल होता है। देखो आप कितना फास्ट वॉल डालते हो ये डिपेंड नहीं करता, डिपेंड ये करता है कि आप सही टाइम पे वॉल डालते हो या फिर नहीं। लाइक जब आप एनिमी से फाइट कर रहे होते हैं ना, उस टाइम आपकी गन में रिक्वेल आता है, then उस टाइम वॉल का यूज करो एंड आप एनिमी को मारते हो, आपने एनिमी को बहुत सारी गोलियां मारी लेकिन एनिमी डाउन नहीं हुआ है तो उस टाइम भी वॉल का यूज कर लो, क्योंकि उस टाइम आपके एचपी के सामने देखना आपका एचपी बहुत ही लूज हो गया होगा। लाइक स्क्रीन पे देखो, यहाँ पे मैंने इस एनिमी को डाउन किया एंड बाद में मैंने इस एनिमी को डैमेज दिया लेकिन एनिमी नहीं मरा, बाद में मैंने वॉल का यूज कर लिया। तो इस तरीके से सही टाइम पे वॉल का यूज कर लो, जो कि आपको वॉल बचा लेगा। और कभी कभार क्या होता है कि हमारे पास वॉल रहता है लेकिन एनिमी हमें डैमेज देता है ना, तो हम ये सोचते हैं कि हमारा वॉल बिगड़ जाएगा और हम कवर के पीछे भागते हैं, लेकिन कवर के पीछे भागते भागते एनिमी हमारा काम तमाम कर देता है। तो इस तरीके से मत किया करो, एनिमी आपको डैमेज देता है ना, उस टाइम चाहे आपके पास एक वॉल हो या फिर तीन वॉल हो, यूज कर लो। आप मर गए तो बाद में आपका डेड बॉडी वॉल का यूज करेगा क्या? देखो वॉल को बचाओ मत, वॉल को डालो, वॉल आपको बचाएगा। ओके नेक्स्ट मूवमेंट। देखो pro player की एक सबसे बड़ी निशानी है मूवमेंट। अगर आपका मूवमेंट अच्छा है ना तो आप किसी भी एनिमी को बहुत ही आसानी से मार पाओगे और एनिमी से बच भी बहुत ही आसानी से पाओगे, क्योंकि कभी कभार एनिमी हाथ धो के हमारे पीछे पड़ जाता है। उस टाइम अगर हमारा मूवमेंट सही है ना तो हम एनिमी को चकमा दे के एनिमी से बच पाएंगे। लेकिन हाँ, राइस्टार की गुरु बनने की कोशिश मत करना। कुछ बंदे तो ऐसे होते हैं जो इतना फास्ट मूवमेंट करते हैं ना, एनिमी तो छोड़ो वो खुद कंफ्यूजन में आ जाते हैं, साला मेरा कैरेक्टर है कहाँ। देखो आपका पहले से अच्छा मूवमेंट है then अच्छी बात है, लेकिन कुछ बंदे का मूवमेंट ना के बराबर होता है। आपका मूवमेंट कम है then मैं आपको कुछ बेसिक तरीके बताता हूँ जिनसे आपका मूवमेंट में इंप्रूवमेंट होगा एंड आप अच्छे से मूवमेंट कर पाओगे। पहला तरीका ये है कि आपको जॉयस्टिक का यूज ना के बराबर करना है। देखो जॉयस्टिक हमें क्यों दिया गया है, जॉयस्टिक से ना हम अपने मूवमेंट को कंट्रोल कर सकते हैं। इसका मतलब ये नहीं है कि हमें एवरी टाइम जॉयस्टिक का यूज करके ही मूव करना है। देखो आप जब जॉयस्टिक से मूव करके एनिमी को मारते हो या फिर जॉयस्टिक से मूव करते हो तो आपका मूवमेंट इस तरीके से दिखता है एंड जब आप रन बटन से रन करते हुए मूवमेंट करते हो then वो मूवमेंट इस तरीके से दिखता है। कौन सा मूवमेंट अच्छा है मुझे बताओ। तो इस तरीके से समझो और अपने मूवमेंट में इंप्रूवमेंट करने के लिए आपको ना जॉयस्टिक का कम यूज करना है, जिससे कि आपका मूवमेंट बहुत ही फास्ट दिखेगा और आप जो मूवमेंट करोगे ना वो आपके टीममेट को भी अच्छा लगेगा। लेकिन बहुत सारे बंदे ना इसी तरीके से जॉयस्टिक।
का यूज करके एनिमी को मारते हैं, वो अच्छे से मूवमेंट करने की कोशिश ही नहीं करते। तो अगर आप इस तरीके से जॉयस्टिक से मूव करके एनिमी को मारते हो ना, तो अब से इस तरीके से मत मारना। ओके, मूवमेंट इंक्रीज करने का दूसरा तरीका ये है कि आपको हाथ में वेपन लेके नहीं भागना है। अब आपके मन में ये आएगा, हाथ में वेपन ही नहीं लेंगे तो साला एनिमी को मारेंगे कैसे? लेकिन मेरे कहने का मतलब समझो, आपको हाथ में वेपन को लेके नहीं भागना है, हाथ में वेपन तो लेना है, वरना मारोगे कैसे, कोई ठोक के चला जाएगा। देखो आप क्या करते हो, जैसे ही आपको एनिमी दिखता है ना पास में, तो आप अपने हाथ में वेपन को लेके चल बसते हो एनिमी को मारने के लिए। लेकिन आपको इस तरीके से नहीं करना है, आप एनिमी को मारने के लिए जाओ, लेकिन जब पास में पहुंचते हो ना उस टाइम अपने वेपन को हाथ में लो और बाद में एनिमी को मारो। लाइक स्क्रीन पे देखो, यहाँ पे मेरे को पता है कि एनिमी है, लेकिन जब मैं एनिमी के पास पहुंचा ना उस टाइम मैंने अपने हाथ में वेपन लिया और एनिमी को मारा। देखो ये दोनों टिप्स को अगर आप अच्छे से फॉलो करते हो ना तो आपका मूवमेंट ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगा, क्योंकि आप हाथ में वेपन लेके नहीं भागोगे और आप जॉयस्टिक का कम से कम यूज करोगे ना तो आपका मूवमेंट कुछ इस तरीके का दिखेगा। देखो कितना फास्ट मूवमेंट है ना, हमें कहाँ राइट स्टार और पागल एम टेन का ट्रिक फॉलो करने की जरूरत है। ओके, नेक्स्ट जंप फायरिंग। देखो बहुत सारे बंदे की ना आदत सी हो गई है जंप करके फायर करना। देखो जंप करके आप फायर करो, क्योंकि प्रो से प्रो बंदे भी जंप करके फायर करते हैं, लेकिन जो किसी अच्छे बंदे का गेम प्ले देखना यूट्यूब में या फिर कहीं भी गेम प्ले देखना, वो जंप करके फायर तो करेगी, लेकिन जंप करने के बाद उनका पैर जब जमीन पे टच होगा ना उस टाइम ही वो फायर करेंगे। लेकिन हम उसका उल्टा करते हैं, हम जंप करते हैं ना उस टाइम जैसे हमारा पैर जमीन से उछलता है ना उस टाइम हम दो गोली एनिमी पे घुसा देते हैं। ये डिफरेंट जानते हुए मैंने आपको ये टिप्स बताया कि आप जंप करके फायर करो, मैं मना नहीं कर रहा, लेकिन जंप करने के बाद जैसे ही आपका पैर जमीन पे टच होता है ना उस टाइम फायर किया करो। Okay, next long range fight and short range fight. देखो बहुत सारे बंदे ऐसे होते हैं जो कि हमेशा लॉन्ग में रह के खेलते हैं एंड कुछ बंदे ऐसे होते हैं जो कि हमेशा शॉर्ट रेंज में रह के खेलते हैं। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, आपको शॉर्ट रेंज में रह के भी खेलना है एंड लॉन्ग पे रह के भी खेलना है। जैसा सिचुएशन हो ना उस हिसाब से खेला करो। देखो मैं आपको ये मना क्यों कर रहा हूँ, आप हमेशा शॉर्ट रेंज में रह के खेलोगे ना तो फिर आप शॉर्ट रेंज के प्लेयर बन जाओगे एंड लॉन्ग पे आप नहीं खेल पाओगे। और अगर आप हमेशा लॉन्ग रेंज पे रह के खेलोगे ना तो फिर आप लॉन्ग रेंज के प्लेयर बन जाओगे और शॉर्ट रेंज में आप नहीं खेल पाओगे। तो आपको एक ही रेंज पे रह के नहीं खेलना है, आपको शॉर्ट रेंज और लॉन्ग रेंज दोनों ही रेंज में खेलना है, ताकि आप दोनों ही रेंज में बहुत ही अच्छे से खेल पाओगे। ओके, तो आज के वीडियो में मैं इतना ही कवर कर पाऊंगा, लेकिन क्या लगता है guys game play improvement part three हमें बनाना चाहिए क्या? मुझे कमेंट में बताना। अगर आपके कमेंट आएंगे तो मैं पार्ट थ्री बनाऊंगा, नहीं तो फिर इस टॉपिक को यहाँ पे ही खत्म करते हैं। तो चलो गाइज बाय बाय।